दोस्तों, 18 सितंबर सन 24 साल के सबसे बड़े महाचंद्र ग्रहण के दिन बदलने जा रहा है। इन छह राशि वालों का भाग्य करियर कारोबार में मिलेगी। अब इनको मिलेगी उन्नति, खुशियों से भर जाएगा इनका घर। इस चंद्र ग्रहण के बाद इन छह राशि वालों के ऊपर होगी धन की वर्षा। भगवान भोलेनाथ, माता लक्ष्मी जी, भगवान चंद्रदेव जी की कृपा से आने वाले समय में इस चंद्र ग्रहण के बाद इन छह राशि वालों को दुनिया की कोई भी ताकत करोड़पति बनने से नहीं रोक पाएगी। जी हां दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना है और बिल्कुल सही देखा है। साल का दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण 18 सितंबर को लगने जा रहा है और ये कोई मामूली सा चंद्र ग्रहण नहीं होगा, बल्कि एक महाचंद्र ग्रहण होगा, जिसका न केवल पूरी दुनिया के ज्योतिष पंडित बल्कि एस्ट्रोलॉजर भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, अगर ज्योतिष शास्त्र की माने तो इस चंद्र ग्रहण के दिन चतुर्ग्रही योग बन रहे हैं। ऐसे चंद्र ग्रहण का समय पूर्व 122 वर्षों बाद आया है, क्योंकि इस दिन कुल 21 तरीके के शुभ योग बनेंगे, जिसमें चंद्र योग, धन योग, ग्रह योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग, बृहस्पति योग जैसे शुभ योगों का निर्माण होगा। और इस दिन 9 के 9 ग्रह अपना स्थान बदलेंगे, जिसका प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव 12 की 12 राशियों पर पड़ेगा। लेकिन 12 में से 6 ऐसी राशियां हैं जिनका जीवन इस चंद्र ग्रहण के बाद पूरी तरह से बदलने वाला है। हिंदू पंचांग के अनुसार 6 राशि वालों के जीवन में इस चंद्र ग्रहण के बाद एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। इस चंद्र ग्रहण के बाद 6 राशि वालों को अचानक से धन की प्राप्ति होना शुरू हो जाएगी। अगर यह 6 राशि वाले नौकरी की तैयारी कर रहे थे, उनकी नौकरी लग जाएगी। कोर्ट कचहरी में चल रहे हैं मामलों में इनको जीत हासिल होगी। अगर ये 6 राशि वाले लंबे समय से बीमार चल रहे थे, अब इस चंद्र ग्रहण के बाद इनको इनकी बीमारी से मुक्ति मिल जाएगी। यह 6 राशि वाले जिस घर को खरीदने का काफी दिनों से सपना देख रहे थे, इस चंद्र ग्रहण के बाद वह घर इनका होने वाला है। कुल मिला के यह समझ लीजिए दोस्तों, इस चंद्र ग्रहण के बाद 6 राशि वालों का जीवन पूरी तरह से बदलने जा रहा है। 18 सितंबर को साल का दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। हिंदू धर्म में ग्रहण काल को शुभ नहीं माना गया है। ऐसे में इस दौरान लोग कई तरह की सावधानियां और नियम का पालन करते हैं। बता दें कि साल का आखिरी चंद्र ग्रहण भाद्रपद की पूर्णिमा तिथि को लगने वाला है। चंद्र ग्रहण 18 सितंबर को सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से आरंभ होगा। चंद्र ग्रहण समाप्ति सुबह दस बजकर सत्रह मिनट पर हो जाएगी। साल का दूसरा चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। चंद्र ग्रहण से करीब 9 घंटे पहले सूतक काल प्रारंभ हो जाता है। सूतक काल काल के समय ऐसे कई काम हैं जिन्हें करने की मनाही होती है।
सूतक काल को एक प्रकार से अशुभ समय माना जाता है। ऐसे में सूतक काल के दौरान कोई मांगलिक या शुभ कार्य नहीं किया जाता है। तो दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस चंद्र ग्रहण का कोई भी दुष्प्रभाव भारत पर नहीं पड़ेगा। लेकिन ज्योतिष शास्त्र, तंत्र शास्त्र में लिखा हुआ है कि चंद्र ग्रहण के अंतराल के दौरान कोई भी उपाय किया जाए तो वह जरूर सफल होता है। और आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे उपायों के बारे में बताएंगे जो अगर आप 18 सितंबर को सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर सत्रह मिनट के बीच में कर लेते हैं तो इन उपायों को करने के बाद आपको अपने जीवन की कई प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल सकती है। आपका भाग्य उदय हो सकता है, आपके नवग्रह प्रबल हो सकते हैं और आने वाले समय में इन उपायों को करने के बाद आपको कई प्रकार की सफलताएं भी प्राप्त हो सकती हैं। इसीलिए हर जानकारी को कहीं पर लिख लीजिए और इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा, जो भी उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं हर उपाय को आपको सही मुहूर्त पर करना है, तभी आपको इन उपायों का लाभ मिलेगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहे तो तुरंत ही कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए माता लक्ष्मी जी की जय। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जिसे चंद्र ग्रहण के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहला उपाय है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस चंद्र ग्रहण के बाद आपकी कुंडली में चंद्रमा की स्थिति अच्छी हो जाए, यानी कि दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, जब भी एक व्यक्ति की कुंडली में चंद्रमा की स्थिति अच्छी होती है तो उस व्यक्ति का भाग्य प्रबल हो जाता है। उस व्यक्ति के नवग्रह उसका साथ देना शुरू कर देते हैं। और अगर आप भी चाहते हैं कि आप भाग्यवान हो जाए तो 18 सितंबर की सुबह चंद्र ग्रहण शुरू होने से पहले, यानी कि छह बजकर ग्यारह मिनट से पहले आपको कहीं से भी एक ताला चाबी खरीद कर लाना है, या आप 17 सितंबर को ही ताला चाबी खरीद लीजिएगा। उस ताले चाबी को आपको अपने घर की छत पर रख देना है। चंद्र ग्रहण दस बजकर सत्रह मिनट पर खत्म हो जाएगा। उसके बाद इसी ताले चाबी को ले जाकर के आपको किसी भी मंदिर में दान कर देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आप इस चंद्र ग्रहण वाले दिन कर लेंगे तो आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। आपकी कुंडली में चंद्रमा की स्थिति अच्छी हो जाएगी। और जब एक व्यक्ति की कुंडली में चंद्रमा की स्थिति अच्छी हो जाती है तो उस व्यक्ति का भाग्य प्रबल हो जाता है। उस व्यक्ति के नवग्रह उसका साथ देना शुरू कर देते हैं। वह व्यक्ति जिस कार्य को भी शुरू करता है उस कार्य में उसको सफलता प्राप्त होती है। इस उपाय के बारे में हमने आपको ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बताया है।
दोस्तों, अगर आपके घर में रोज लड़ाई झगड़ा होता है, आपके घर के लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, तो समझ जाइए आपके घर पर किसी ने कुछ करवा रखा है। आप इस चीज को लेकर कि अगर बहुत परेशान है तो बस एक छोटा सा उपाय इस चंद्र ग्रहण वाले दिन कर लीजिएगा और यकीन मानिए आपके घर से हर प्रकार की नकारात्मक शक्ति का नाश हो जाएगा। सिर्फ आपको यह करना है कि चंद्र ग्रहण के दिन सुबह छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर सत्रह मिनट के बीच में एक पीतल का पात्र लेना है। उसमें आपको चार लौंग और चार कपूर रखकर जला देना है। इसका धुआं पूरे घर में आपको दिखा देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आप चंद्र ग्रहण के अंतराल के समय में कर लेंगे तो यकीन मानिए जो भी आपके घर पर नकारात्मक शक्ति होगी उनका नाश हो जाएगा और इस उपाय को करने के बाद आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा। जिस घर में भी सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है उस घर की बरकत होती है, उस घर की उन्नति होती है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, अगर आपके घर पर कोई व्यक्ति बहुत बीमार पड़ा हुआ है जिसका आप इलाज करा करा कर थक चुके हैं, लेकिन आप लोगों को कोई लाभ नहीं मिल रहा है, आप इस चीज को लेकर के बहुत परेशान हैं, तो बस एक काम कीजिएगा। चंद्र ग्रहण शुरू होने के बाद आपको सिर्फ यह करना है कि एक लाल कपड़ा लेना है, उसमें एक मुट्ठी लौंग डाल देना है, इस कपड़े की पोटली बना लेनी है। इस पोटली का उतारा उस बीमार व्यक्ति के सर से लेकर पैर तक आपको सिर्फ आठ बार करना है। हम फिर से रिपीट कर रहे दोस्तों, लौंग की पोटली का उतारा बीमार व्यक्ति के सर से लेकर पैर तक आपको आठ बार करना है। उसके बाद इसी पोटली को आपको चंद्र ग्रहण वाले दिन शाम के वक्त ले जाकर के किसी भी मंदिर के बाहर बैठे भिक्षुक को दान कर देना है। जो भी बीमार व्यक्ति होगा उसके ऊपर कोई दोष, परेशानी, दिक्कत होगी जिसकी वजह से वह व्यक्ति बीमार पड़ा हुआ है, वह सारी परेशानी ये लौंग अपने साथ ले जाएगी और उस बीमार व्यक्ति के स्वास्थ्य में सुधार आने लग जाएगा। इस उपाय को अगर आप करते हैं तो आप खुद देखेंगे कि आपके घर का बीमार व्यक्ति बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा। इस उपाय के बारे में हमने आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताया है, जो चंद्र ग्रहण के अंतराल के दौरान किया जाए तो कभी भी खाली नहीं जाता है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर पर तैंतीस कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद बना रहे तो बस एक काम कीजिएगा कि चंद्र ग्रहण वाले दिन जैसे ही चंद्र ग्रहण खत्म होगा उसके बाद आपको अपने घर पर आठ रोटी बनवा लेनी है। हर रोटी पर थोड़ी सी हल्दी रख देनी है और यह रोटी किसी भी गाय को अपने हाथों से खिला देना है आपको, क्योंकि दोस्तों एक गाय में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। शास्त्रों में लिखा हुआ है कि चंद्र ग्रहण के अंतराल के बाद अगर कोई व्यक्ति किसी भी गाय को अपने हाथों से रोटी खिला देता है तो उस व्यक्ति के घर पर तैंतीस कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद बना रहता है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा।
दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद हमेशा आपके घर पर बना रहे, माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर पर धन की वर्षा हो, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस चंद्र ग्रहण वाले दिन धन योग बन रहा है और धन योग का जो नियंत्रण होता है वह माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है और माता लक्ष्मी जी के आठ के आठ रूप का जो वास होता है वह सदाबहार के पौधे में होता है। तो चंद्र ग्रहण वाले दिन यानी 18 सितंबर को आपको कहीं से भी एक सदाबहार का पौधा लाना है और इसको लाल गमले में अपने घर में स्थापित कर लेना है। अगर इतना उपाय अगर आपने इस चंद्र ग्रहण वाले दिन कर लिया, दोस्तों, माता लक्ष्मी जी के आठ के आठ रूप का आशीर्वाद आपको और आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर पर धन की वर्षा होगी, आपके घर पर धन की वृद्धि होगी, आपके घर पर धन आने के रास्ते खुल जाएंगे, आपके घर में जो धन आएगा उसमें बढ़ोतरी होगी। क्योंकि दोस्तों, यही एकमात्र ऐसा पौधा होता है जिसमें माता लक्ष्मी जी की दिव्य शक्तियों का वास होता है। और चंद्र ग्रहण वाले दिन अगर धन योग बनता है और कोई व्यक्ति सदाबहार का पौधा लाकर अपने घर में स्थापित कर लेता है तो उस व्यक्ति के घर पर सदैव माता लक्ष्मी जी की कृपा आशीर्वाद बना रहता है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। और अगर आप माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए माता लक्ष्मी जी की जय। सबसे पहली भाग्यशाली राशि है मकर राशि। अगर आप मकर राशि के हैं दोस्तों और लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे तो अब आपकी नौकरी लग जाएगी। इस चंद्र ग्रहण के बाद आपके जीवन में अचानक से आपको धन की प्राप्ति होना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। आपके जीवन में अनेक प्रकार के ऐसे रास्ते खुलने जा रहे हैं जहां से आपको सफलता देखने को मिलेगी। लंबे समय से आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ था, लेकिन इस चंद्र ग्रहण के बाद आपका दुर्भाग्य आपसे दूर हो जाएगा, आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। करियर कारोबार में भी आपको उन्नति देखने को मिलेगी। सुख समृद्धि आपके घर पर अपने अब आने वाली है। अगर आप मकर राशि के हैं और लंबे समय से कोशिश कर रहे थे कि आपका घर खुद का घर हो जाए, तो दोस्तों इस चंद्र ग्रहण के बाद आपके ऐसे योग बन रहे हैं जिसमें आपका खुद का घर भी होगा, आपकी खुद की जमीन भी होगी और भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में अनेक प्रकार की खुशियां भी आपको प्राप्त हो सकती हैं। अगर आप मकर राशि के हैं तो इस चंद्र ग्रहण के बाद आपको प्रत्येक शुक्रवार को माता लक्ष्मी जी के मंदिर जाना है और सिर्फ एक घी का दीपक मंदिर में जलाना है। ऐसा अगर आप करते रहेंगे तो आने वाले अगले चंद्र ग्रहण तक माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा और आपके जीवन में धन की वर्षा होती रहेगी।
दूसरी खुशनसीब राशि है सिंह राशि। अगर आप सिंह राशि के हैं दोस्तों और लंबे समय से बीमार चल रहे थे, आपकी बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। अगर आप नौकरी कर रहे थे तो नौकरी में आपके प्रमोशन हो जाएगा। जीवन साथी के माध्यम से आपको धन की प्राप्ति होगी। मार्केट में अटका हुआ पैसा आपको वापस मिल जाएगा। अगर आप मार्केट में पैसा लगाते हैं तो वह दो गुना, चार गुना, पांच गुना, दस गुना तक आपका पैसा बढ़ सकता है। धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की आपको प्राप्ति होने वाली है। आपका दुर्भाग्य अब आपसे दूर हो जाएगा। आपके जीवन में आने वाली कई प्रकार की जो परेशानियां हैं वह अपना रास्ता बदल लेंगी। सिंह राशि वालों के जीवन में इनको आकस्मिक धन की प्राप्ति हो सकती है। लंबे समय से आप धन का घाटा देख रहे थे, लेकिन अब ऐसी समस्याओं का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। संतान प्राप्ति के भी आपके योग्य बन रहे हैं। आपको एक विद्वान संतान की प्राप्ति हो सकती है। अगर आप सिंह राशि के हैं तो प्रत्येक बृहस्पतिवार को आपको किसी भी पीपल के पेड़ को एक लोटा जल देते रहना है। अगर आप ऐसा करते रहेंगे तो भगवान विष्णु जी की कृपा से आने वाले अगले चंद्र ग्रहण तक आपका भाग्य प्रबल रहेगा। आपके नवग्रह आपका साथ देते रहेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से निवेदन था दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगली खुशनसीब राशि है तुला राशि। अगर आप तुला राशि के हैं तो प्रॉपर्टी, वाहन खरीदने के आपके योग बन रहे हैं। आपका बंद पड़ा व्यापार अपने आप चलने लग जाएगा। आपके व्यापार के द्वारा आपको लाखों करोड़ों धन पाने के योग बन रहे हैं। अगर इस चंद्र ग्रहण के बाद आप कोई भी नया व्यापार शुरू करेंगे तो उस व्यापार में भी आपको सफलता देखने को मिलेगी। अगर आप नौकरी कर रहे थे तो आपकी नौकरी में प्रमोशन हो जाएगा। अगर आप किसी संपत्ति को बेचने के लिए बहुत परेशान थे जो लंबे समय से बिक नहीं पा रही थी, वह संपत्ति भी इस चंद्र ग्रहण के बाद अपने आप बिक जाएगी और आपको अच्छा खासा मुनाफा देकर जाएगी। अगली खुशनसीब राशि है कन्या राशि। अगर आप कन्या राशि के हैं दोस्तों तो कोर्ट कचहरी में चल रहे हैं मामलों में आपको जीत हासिल होगी। करियर कारोबार में आपकी उन्नति होगी। विदेश यात्रा पर जाने के आपके योग बन रहे हैं। राजनीतिक लाभ होगा। आपके विरोधी दुश्मन आपके सामने घुटने टेक देंगे। लंबे समय से आप जिस नौकरी की तैयारी कर रहे थे वह नौकरी भी आपकी लग जाएगी। आपके जीवन में धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की वृद्धि होने वाली है। आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी। कन्या राशि वाले लंबे समय से बीमार चल रहे थे, लेकिन अब आपकी बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। कन्या राशि वालों के जीवन में शादी के योग बन रहे हैं। इस साल आपकी शादी भी हो जाएगी और अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आपके संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। आपको एक विद्वान संतान की भी प्राप्ति हो सकती है। एवं बताया जा रहा है कि कन्या राशि वाले अपने जीवन में अनेक प्रकार की सफलताओं को प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप कन्या राशि के हैं तो प्रत्येक सोमवार को आपको भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है और एक लोटा जल शिवलिंग पर अपना मुख उत्तर की तरफ करके अर्पित करना है। ऐसा अगर आप करते रहेंगे अगले चंद्र ग्रहण तक तो भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा।
अगली खुशनसीब राशि है मेष राशि। अगर आप मेष राशि के हैं दोस्तों तो जीवन साथी के माध्यम से आपके जीवन में बड़ा धन योग बन रहा है। लंबे समय से आप नौकरी की जो तैयारी कर रहे थे वह नौकरी भी आपकी लगने वाली है। आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। आपके राहु केतु की दशा भी बहुत अच्छी हो जाएगी। मेष राशि वालों के जीवन में इनको अनेक प्रकार की सफलताएं अब आने वाले समय में जरूर प्राप्त होगी। अगर आप परिश्रम कर करके थक चुके थे और आपको उसका परिणाम नहीं मिलता था तो अब आपके परिश्रम का आपको फल भी मिलेगा और अच्छा खासा मुनाफा भी आपको मिलेगा। अगर मेष राशि वाले इस चंद्र ग्रहण के बाद कोई भी नया व्यापार शुरू करेंगे तो उस व्यापार में उनको निश्चित ही सफलता प्राप्त होगी और उससे आपको लाखों करोड़ों का धन का लाभ भी होगा। अगली खुशनसीब राशि है कर्क राशि। अगर आप कर्क राशि के हैं दोस्तों और आपका मार्केट में पैसा अटका हुआ था तो वह पैसा आपको वापस मिल जाएगा। प्रॉपर्टी वाहन खरीदने के भी आपके योग बन रहे हैं। विदेशी यात्रा पर जाने के योग बन रहे हैं। अगर आप कर्क राशि के हैं और विदेश में पढ़ने का सपना देख रहे थे तो वह सपना आपका पूरा हो जाएगा। लंबे समय से आपके जीवन में धन आना बंद हो गया था, लेकिन अब आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी, आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी। कर्क राशि वालों के जीवन में आने वाले चंद्र ग्रहण के बाद इनका एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव इन लोगों को देखने को मिलेगा। अगर आप कुंभ राशि के हैं दोस्तों और आप लंबे समय से बीमार चल रहे थे तो आपकी बीमारी से अब आपको मुक्ति मिल जाएगी। कोर्ट कचहरी में चल रहे हैं, मामलों में आपको जीत हासिल होगी। प्रॉपर्टी वाहन खरीदने के आपके योग्य बन रहे हैं। नौकरी की अगर आप तैयारी कर रहे थे आपकी नौकरी लग जाएगी। आपके जीवन में धन आने के कई प्रकार के रास्ते खुलने जा रहे हैं। इस चंद्र ग्रहण के बाद कुंभ राशि वाले जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में इनको सफलता।